जैसिव संभू आज हम आप लोगों को प्रदोस काल का ब्रत के बारे में सुनाएंगे जो इसकी स्टोरी और कैसे किया जाता है प्राचीन काल में एक करीब पुजारी हुआ करता था उस पुजारी की मिर्तियू हो गए मिर्तियू के बाद उसकी बिद्वापतनी अपने भरन पोसन के लिए पुत्र को साथ लेकर भीक मांगती हुई साम को घर वापस आती थी एक दिन उसकी मुलाकात बिदर्विदेश के राजकुमार से हुई जो अपने पिता की मिर्तियू के बाद दरदर भटकने लगा था उसकी यह हालत पुजारी की पतनी को देखी नहीं गई वा उस राजकुमार को अपने घर ले आई और अपने पुत्र के जैसे रखने लगी एक दिन पुजारी की पतनी तोनों पुत्रों को साथ लेकर सांडिल रिशी के आस्रम गई हाँ उसने सिवजी के प्रदोस काल की ब्रत की कथा सुनी और ब्रत की बिधी कैसे है वा भी सुनी और घर जाकर वा भी ब्रत करने लगी एक बार दोनों बालक वन में घूम रहे थे उनमें से पुजारी का बेटा घर लोट गया पर अंतू राजकुमार वन में ही रह गया उस राजकुमार ने गंधर्व कन्याओं को क्रीरा करते हुए देखा तो बात करने लगा कन्या का नाम अनसुमती था उस दिन वह राजकुमार घर देरी से लोटा राजकुमार दूसरे दिन फिर से उसी जगह पहुचा जहां अनसुमती अपने माता पिता से बात कर रही थी तभी अनसुमती के माता पिता उस राजकुमार को पहचान लिया उसने राजकुमार से कहा आप तू विदर्व नगर की राजकुमार हो ना आपका नाम तो धर्म गुप्त है अन्सुमति के पिता को राजकुमार पसंद आया और उन्होंने कहा कि शिवजी की किरपा से हम अपनी पुत्री का विवाँ आप से करना चाते हैं क्या आप इस गुर्ति दे दी उन दोनों को, फिर उन दोनों का विवां संपन हुआ, बाद में राजकुमार ने गंधर्व की विशाल सेना के साथ विधर्व पर हमला किया, और घमासान युद्ध करने के बाद विजय प्राप्त की उसने, वहां उस महल में पुजारी की पतनी पहुची, उको अपने साथ रखने लगा और उनकी गरीबी दरिद्रता दोनों की दूर हो गई एक दिन अनसुमती राजकुमार से इन सभी बातों के पीछे का कारण पूछा और रहस तब राजकुमार ने अनसुमती को अपने जीवन की पूरी बात बताई और रहस तब राजकुमार उसको सारी बातें पुरानी बताई और बृत का महत और बृत से प्रापत फल के बारे में भी अवगत कर आया उसी दिन से प्रदोस बृत की परतिश्ठा का महत बढ़ गया फिर लोग इसी तरह प्रदोस काल की बृत करने लगे कई जगए इस्त्री और प्रुष दोनों प्रदोस काल की ब्रत करते हैं इस ब्रत को करने से सभी कष्ट और पाप नश्ट हो जाते हैं और मनुस को अभिष्ट की प्राप्ती होती है गुरुवार प्रदोस ब्रत रखने से पूर्वचों का आसिरवाद मिलता है और गुरू दोस दूर हो जाता है एक बार की बात है इंद्र और वृतासूर की सैना में खनखोर युद्ध हुआ देवताओं ने देंट्य सैना को पराजित कर नश्ट भरष्ट कर डाला या देख वृतासूर अत्यंत करोधित हुआ और स्वेंग ही युद्ध में उत्रा और उनसे युद्ध करने लगा असूरी माया से उसने अपने आपको विक्राल रूपधारन कर लिया सभी देवता भैभीत हो गए अब सभी देवता गुरू ब्रहश्पती के सरन में पहुँचे ब्रहश्पती महराज बोले पहले मैं तुम्हें विरितासूर का वास्तविक परिचय देदू विरितासूर बड़ा तपस्वी और कर्म निष्ट है उसने गंद मादन परवत पर घोर तपस्या कर सिवजी को प्रशन किया है पुर्व समय में वा राजा चितरत नाम से जाना जाता था एक बार वा अपने बिमान से कैलास परवत पर जा पहुँचा और वहां देखा जो सिवजी के बाम अंग में माता पारवती विराज मान थी और यह देख वा उपास करने लगा किन्तु डेव लोक में ऐसा द्रिष्टी गोचर नहीं हुआ कि इस्त्री आलिंगन बद हो सभा में बैठे चितर रत का यह वचन सुनकर सर्व ब्यापी सिवशंकर हस कर बोले राजन मेरा ब्याभारिक द्रिष्टी कौन प्रिथक है मैंने मिर्त्योदाता काल कुट महाविश को पान किया है फिर भी साधारन मनुस्य की तर मेरा उपास उरा रहे हो फिर माता पारवती क्रोधित हो जितर रत को संबोधित ही और बोली अरे तुष्ट तुने महेश्वर के साथ मेरा भी उपास उराया है मैं तुम्हें सिक्षा दूंगी कि उभास उराने का क्या अर्थ होता है फिर भविस में कोई भी संतों का उभास करने का दुश्चा हस नहीं करेगा जाओ मैं तुम्हें स्राप देती हूँ कुई तुम विमान से उत्रो और दैत्य कुल में जनम लो फिर वा दैत्य कुल में जनम ले लिया और उनकी भेट तुष्टा नामक रिसी के सर्व स्रेष्ट तब के कारण वा बृतासुर बना फिर गुरु देव ब्रेस्पती आगे बोले बृतासुर बालिकाल से ही सिभवक्त रहा है फिर गुरु ब्रेस्पती रेव ने कहा इंद्र देव को जो आप गुरु प्रदोस का व्रत रखो इससे भगवान भोले नात परशन्य होंगे फिर वा वैसा ही किया अग्या का पालन किया और वा ब्रत रखा और बृतासुर के साथ युद्ध हुआ और इंद्र देव बिजाई हुए और देव लोक में सांति छा गई तो ये थी दो कथाएं जो गुरु प्रदोस की थी तो सभी बोले उमापती भगवान संकर की जय हर हर महादे या ब्रत मैने में दो बार आता है कृष्ण पक्च और सुकल पक्च तो सुकल पक्च का बहुत ही अच्छा होता है इस ब्रत को करने के लिए सुबा प्रदोस काल में उठकर अश्णान आदी कर भगवान बोले नात का अभिसेख करें पंचामरिक बना कर हो सके तो उसमें काला तेल भी डाल कर भगवान बोले नात का अभिसेख करें सम्मी के पत्ते, बेलपत्र, धतूरा, भांग, आक, ये भगवान को बहुत पिरिया हैं, ये सब चरहें इस ब्रत को करने के बाद आप हरे मूंग का सेवन करें, लाल मेर्ज का सेवन ना करें, तामसीक बोजा जैसे प्याज लहसुन, नौन भेज, ये सब चीजें ना खाएं, पूजा होने के बाद आप फलाहार ले सकते हैं, या फिर हरे मूं को खा सकते हैं और दूसरे दिन आप पारण कर लें, वो भी आप फ्याज लहसुन के बिनंग, तो आप लोग भी करें, अगर गुरु दोस है, तो आप लोग ये ब्रत करें, इससे आपके गुरु दोस मीट जाएंगे, तो कैसी लगी वीडियो, अच्छी लगी तो ज्यादा से ज्यादा स करिएगा हर हर महादेव, उमापती संकर महादेव की